लड़की है, दिखती अच्छा है, खूबसूरत है और बातें भी अच्छी करती है। डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और वकीलों को अपने झांसे में ले लेती है। और इसी सिलसिले में इस लड़की ने एम पी में देवास के एक डॉक्टर पवन छिल्लर को पहले अपनी बातों में फंसाया, फिर उनसे नौ लाख रुपए ऐंठ लिए। इसके बाद इस लड़की ने डिमांड और बढ़ाई तो डॉक्टर ने कहा, माफ़ करना, मेरी इससे ज़्यादा औकात नहीं, और सीधे पहुंच गया पुलिस स्टेशन। अब पुलिस ने क्या कार्रवाई की वो बताएं, उससे पहले आप इन मोहतरमा के पुलिस के साथ आते जाते कुछ वीडियो देख लीजिए और उन्हें सुन लीजिए।
आप लोग सच्चाई छापते हो?
हाँ छापेंगे, क्यों आप बताओ बताओ।
छापो, पवन चिंदोरिया बलात्कारी है, छापो। कितने पैसे दिए उसने आपको मेरे फोटो और मेरे झूठी रिपोर्टें?
नहीं, किसी ने पैसे नहीं दिए, केवल पवन चिल्लर नहीं है केवल इसमें आरोपी, और कोई भी है।
और कोई भी और का नाम लेना चाहेंगे? जो है कुछ कहना है क्या आपको? आरोप लगे हैं आपके ऊपर।
पुलिस जांच कर रही है, मुझे पूरा भरोसा है कि वो सच पता चल जाएगा। ठीक है, आप लोग तो बिना जाने अपराधी बना देते हो मीडिया वाले।
नहीं नहीं कुछ कहना चाहती है हमारे चैनल में? नहीं कुछ कहना चाहती है क्या?
बोल रहे हो ना, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे पुलिस पे भरोसा है। ठीक है, ये चारों ने मिलकर मुझे फंसाया, ठीक है ना। वो मैं अगर मुजरिम हूँ तो वो डॉक्टर कहाँ गए? क्योंकि वो लोग सब करोड़पति है, ठीक है, सारे करोड़पति ने मिलकर मुझे फंसाया, मेरे मासूम बच्चे को अनाथ कर दिया। सिर्फ मेरे ऊपर कार्रवाई करी है पुलिस ने।
कौन बोलो, कौन कौन नाम बोलो, क्या क्या नाम बोलो।
मैं खुद भी बेगुनाह हूँ।
तो मैडम कह रही हैं कि आप पूरी खबर नहीं दिखाते, लेकिन जब इस मामले की पुलिस ने जांच की तो कुछ अलग ही कहानी सामने आई। पुलिस को कुछ ऐसी तस्वीरें मिली और साथ ही ऑडियो कॉल की कुछ रिकॉर्डिंग मिली जो हम आपको पूरी नहीं सुना सकते, लेकिन उस कॉल का कुछ हिस्सा आपको ज़रूर बताते हैं। ये लड़की सबसे पहले डॉक्टर पवन को कॉल करती है और कहती है, हेलो, क्या मैं डॉक्टर सिंघल से बात कर सकती हूँ? इसके बाद डॉक्टर पवन कहते हैं कि आपको मेरा नंबर किसने दिया, ये नंबर रॉन्ग नंबर है। कुछ देर बीतती है, लड़की दोबारा डॉक्टर पवन को फ़ोन करती है और फिर पूछती है, हेलो, क्या मैं डॉक्टर सिंघल से बात कर सकती हूँ, थोड़ा अर्जेंट है। अब डॉक्टर पवन बोलते हैं कि माफ़ करना, ये नंबर डॉक्टर सिंघल का नहीं है, आप बार बार रॉन्ग नंबर पर कॉल कर रही हैं। इसके बाद लड़की फ़ोन कट कर देती है। अब थोड़ी देर ही बीतती है कि लड़की फिर से डॉक्टर पवन को कॉल करती है और इस बार अपना नाम बता देती है। वो कहती है कि मैं जोया खान बोल रही हूँ, आपसे बात कर कर ऐसा लगा कि आप एक अच्छे इंसान हैं और आपसे दोस्ती की जा सकती है। अब जब लड़की इस तरीके की बातें करती है तो डॉक्टर पवन भी रेडी हो जाते हैं। वो लड़की का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेते हैं और कहते हैं ठीक है, हम दोस्ती कर लेते हैं। खैर, अब यही दोस्ती धीरे धीरे इन दोनों की लगातार बातें होने लगती हैं। इसी दोस्ती के आधार पर बातें होती हैं, वीडियो कॉल्स होती हैं और अब दोनों में प्यार हो जाता है। और फिर इसी प्यार का हवाला देकर ये लड़की डॉक्टर को एक दिन होटल बुला लेती है।
डॉक्टर भी प्यार में पड़ा डॉक्टर था तो होटल चला गया। वहां जाने के बाद ये लड़की डॉक्टर की कुछ अश्लील तस्वीरें निकालती है और उसके बाद शुरू करती है अपना असली खेल। ये लड़की डॉक्टर को धमकी देती है कि अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिए तो मैं ये तस्वीरें हर जगह दिखा दूंगी, तुम्हारी फैमिली में दिखा दूंगी और तुम्हें बदनाम कर दूंगी। अब बदनामी के डर से डॉक्टर लड़की को नौ लाख रुपए दे देता है, यानी कि एक तरीके से वो डॉक्टर को ठग लेती है और नौ लाख रुपए ले लेती है। लेकिन अब लड़की को जब नौ लाख रुपए मिल जाते हैं तो वो सोचती है इस डॉक्टर से और पैसे लिए जा सकते हैं। इसी के आधार पर वो डॉक्टर से और डिमांड करती है। लेकिन इस बार डॉक्टर कहता है कि मेरी इतनी औकात नहीं है, मैं तुम्हें आगे पैसे नहीं दे पाऊंगा, और सीधे पहुंच जाता है पुलिस स्टेशन। अब जब पुलिस के पास ये मामला पहुंचता है तो पुलिस हर तरीके से इस मामले की जांच करती है और पुलिस को जो कहानी पता लगती है वो सुनकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल इस लड़की ने डॉक्टर को अपना नाम बताया था जोया खान, लेकिन जब पुलिस ने इसके और डॉक्यूमेंट्स देखे तो कहीं पर इसका नाम लिखा था मोनिशा डेविड, यानी कि जोया खान और मोनिशा डेविड। ये लड़की इन दो नामों से बड़े बड़े लोगों को बड़े आराम से ठगा करती थी, चाहे वो डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, वकील हो, इन सभी को ये बड़े आराम से इन्हीं दो नामों के ऊपर ठगा करती थी। पहले ये उन मर्दों से अच्छी अच्छी बातें करती, मीठी मीठी बातें करके उन्हें रिझाती, फिर पैसे ऐंठ लेती। लेकिन जब पुलिस ने ये पूरी जांच पड़ताल की, हर तरीके से तहकीकात की, तो पुलिस के दिमाग में एक सवाल खटका। पुलिस ने सोचा इस लड़की के पास एक डॉक्टर का नंबर कैसे पहुंचा। पहली बात, एक रॉन्ग नंबर मिला और ऊपर से वो भी डॉक्टर का। ये सवाल बहुत बड़ा था, तो पुलिस को इसकी जांच करनी थी। इसी बात पर, यानी कि इसी एक सवाल पर ये एक थ्योरी भी है कि डॉक्टर पवन का कहना है कि उनके दो दुश्मन डॉक्टर हैं, यानी कि उनके उन्हीं के उन्हीं उन्हें जानते हैं वो डॉक्टर और उनके दुश्मन हैं, वो उनसे जलते हैं। उन्होंने इस लड़की को तैयार किया, उसके उसे सेट किया कि तुम डॉक्टर पवन का हनी ट्रैप करो, उन्हें बदनाम करो, और इसके लिए इस लड़की को उन दो डॉक्टर्स ने एक लाख रुपए भी दिए। ये एक थ्योरी है जिसे डॉक्टर पवन बता रहे हैं। फिलहाल पुलिस इसकी जांच कर रही है। लेकिन अब एक थ्योरी और है और वो है लड़की की। जैसा कि हमने आपको शुरुआत के वीडियो में दिखाया था और बता सुनाया भी था कि ये लड़की बार बार इस बात को चीख रही है कि डॉक्टर पवन ने इसका रेप किया है। तो ये थ्योरी भी पुलिस इस थ्योरी की भी जांच कर रही है कि कहीं लड़की की बात तो सही नहीं। पुलिस को लग रहा है कि ये मामला हनी ट्रैप से सीधे रेप की ओर भी टर्न कर सकता है। इसलिए फिलहाल जो पुलिस है इस मामले को दोनों तरफ से देख और समझ रही है। पुलिस का कहना है कि वो पक्ष दोनों पक्षों को आराम से सुनेगी, यानी कि डॉक्टर का जो हनी ट्रैप वाला मामला है और जो लड़की बार बार कैमरे के सामने जिस तरीके से लड़की ने रेप की बात बोली उसका भी। तो पुलिस का कहना है कि वो दोनों ही तरीके से मामले को सुनेगी, समझेगी और उसके बाद इस केस पर कार्रवाई करेगी।